हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं आपसे इंटेल के नए जनरेशन प्रोसेसर के बारे में, यानी इंटेल का जो ट्वेल्व बारहवां जनरेशन का प्रोसेसर आने वाले हैं उसके बारे में बात करेंगे। इससे संबंधित यदि आपके पास कोई प्रश्न है, ये क्या है, कैसे होगा, कब तक आएगा, क्या प्राइस होगा, कैसे आपकी कंप्यूटर की दुनिया चेंज करने वाला है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में आपको देंगे। तो सबसे पहला प्रश्न ये आता है कि आप लोग इस प्रोसेसर को लेंगे क्यों, इसका मेन कंपटीटर कौन है और क्यों ये प्रोसेसर लाया जा रहा है, और आपको लिए हम ये ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ये आपकी दुनिया बदलने वाला है। मुद्दा इस बात का है, प्रोसेसर Video Editing हो, गेमिंग हो या आप कोई भी काम करते हो, हर किसी के लिए कंप्यूटर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया है। कंप्यूटर की स्पीड, कंप्यूटर की प्रोसेसिंग पावर, इफिशियंसी, कितनी क्षमता है उसके अंदर, ये सब डिपेंड करता है आपके प्रोसेसर से। क्योंकि कोई भी कंप्यूटर की जो पहचान होती है उसके मदरबोर्ड से, उसकी रैम से, उसके ग्राफिक्स कार्ड से या उसके कैबिनेट से नहीं होती है। जब भी कभी कोई बात करेगा कि आपका प्रोसेसर कौन सा है, उस पर डिपेंड करता है कंप्यूटर क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। अर्थात मतलब ये होता है कि यदि आपके सिस्टम में प्रोसेसर अच्छा है तो आपका सिस्टम अच्छा है, यदि कंप्यूटर में प्रोसेसर लो ग्रेड का है तो आपकी उसकी परफॉर्मेंस लो ही होगी। तो ये ट्वेल्थ जनरेशन का जो प्रोसेसर है, इसने कंप्यूटर इंडस्ट्री में काफ़ी कुछ परिवर्तन करने वाला है। परिवर्तन कैसे करेगा? क्योंकि ये जो प्रोसेसर आ रहा है इसमें कई सारे बदलाव किए गए हैं, क्योंकि इससे आपका मदरबोर्ड चेंज हो जाएगा, रैम चेंज हो जाएगी, पीसीआई सॉकेट चेंज हो जाएंगे, इसके अलावा उसकी पावर सप्लाई, कैबिनेट सारी कुछ चेंज होने वाला है। ट्वेल्थ जनरेशन का जो इंटेल प्रोसेसर है वो बहुत ही क्षमतावान है, इसमें काफ़ी पावर दिया गया है, क्योंकि कुछ समय पहले से AMD प्रोसेसरों की मार्केट में मोनोपोली चल रही थी, तो इंटेल वाले कुछ कर नहीं पा रहे थे। तो इंटेल वालों ने पूरा रिसर्च करके, पूरा सिस्टम बना करके एक नया प्रोसेसर लेकर के आए हैं जनरेशन ट्वेल्व का। इस जनरेशन में भी आपको I three, I five, I seven, I nine चारों टाइप के प्रोसेसर्स मिलेंगे। जैसा कि आप लोग प्रीवियस टाइम में देख चुके हैं, अलग-अलग वर्जन में अलग-अलग कैटेगरी के प्रोसेसर भी मार्केट में अवेलेबल रहते हैं। वो अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग प्रोसेसर डेवलप करते रहे हैं। इस जनरेशन में भी आपको अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग कैटेगरी के प्रोसेसर्स मिलेंगे।
उन प्रोसेसरों को आप कैसे यूज़ करेंगे, कौन सा प्रोसेसर आपको चाहिए, कौन सा प्रोसेसर आपके लिए बेहतर होगा, इसके बारे में हम आगे वीडियो और बनाएंगे। इस वीडियो में हम केवल बात कर रहे हैं आने वाले नए प्रोसेसर के बारे में। ये प्रोसेसर AMD को बहुत कड़ी टक्कर देने वाला है, क्योंकि इसका जो प्राइस लीक हुई है वो बहुत ही संतोषजनक है। इंडिया की मार्केट के हिसाब से काफ़ी बेहतर कॉम्पिटिटिव प्राइस में आने वाले हैं। इनका प्राइस हम आपको डिटेल में डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप देख लीजिएगा कि इसका क्या प्राइस अभी अनुमान लगाया जा रहा है। लेकिन जैसे ही इंडिया में लॉन्च होगा हम इसके एक्चुअल प्राइस में हम आपको ज़रूर बताएंगे कौन प्रोसेसर कितने का मार्केट में मिलेगा आपको। इस वीडियो में हम कुछ ज़्यादा टेक्निक्स के बारे में नहीं बताएंगे कि उसमें एफिशिएंसी कोर कितने हैं, पावर कोर कितने हैं, थ्रेड कितने हैं। हम मोटा मोटा बताना चाहते हैं कि इस प्रोसेसर में क्या होगा आपके लिए और कैसे होगा, क्योंकि ज़्यादा लोगों को ज़्यादा टेक्निकल जानकारी नहीं होती है कि आपका जो इंटेल प्रोसेसर है किस आर्किटेक्चर पे बना हुआ है, उसमें कितने थ्रेड हैं, कितने जो है कोर्स हैं, वो एफिशिएंसी कोर कैसे काम करेगा, परफॉर्मेंस कोर कैसे काम करेंगे। ये सब अलग अलग बहुत ज़्यादा इंटरनल काम होता है, ज़्यादा लोगों को इससे कोई ज़्यादा मतलब होता नहीं है। उनका कौन सा मॉडल बेस्ट है उस पर वो लोग काम करते हैं। इंडिया की मार्केट में ज़्यादा लोग रिसर्च नहीं करते हैं, वो कौन सा आर्किटेक्चर है, क्या नाम है, क्या उसके अंदर क्या क्या खूबियां हैं, ज़्यादा रिसर्च नहीं करते हैं। मार्केट में जो चल रहा होता है अपने बजट के हिसाब से जो मिल जाता है मार्केट में उसी को परचेज करके अपना सिस्टम बनवा लेते हैं। लेकिन ऐसा आपको करना नहीं चाहिए। आपको पहले उस प्रोसेसर को रिसर्च करना चाहिए, कौन सा प्रोसेसर आपके बजट में बेस्ट है उसी को परचेज करना चाहिए। चलो थोड़ा बहुत हम इसमें बता देते हैं आपको। जो इंटेल का नया प्रोसेसर आने वाला है, ये पहले इससे पहले वाला जो प्रोसेसर था उसमें केवल एट कोर तक ही क्षमता थी, लेकिन जो नया प्रोसेसर आया इसमें जो है आपको सोलह कोर तक प्रोसेसर मिलेंगे मैक्सिमम, और जिसमें थर्टी टू थ्रेड्स होंगे। थ्रेड्स दो पार्ट में डिवाइड होता है, परफॉर्मेंस कोर्स में और एफिशिएंसी कोर में। दोनों में सोलह सोलह होंगे, क्योंकि बत्तीस थ्रेड्स हैं तो सोलह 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 परफॉर्मेंस थ्रेड हो जाएंगे, सोलह एफिशिएंसी कोर में चले जाएंगे। परफॉर्मेंस की लीक्स भी आई हैं जिसमें AMD के प्रोसेसरों को इसने सिंगल कोर में और मल्टी कोर दोनों में पछाड़ दिया है। ऐसा मार्केट में ये लीक्स दिखाई गई हैं। इसका मतलब यह है AMD को नई जनरेशन की प्रोसेसर्स बनाने पड़ेंगे जिसमें काफ़ी कुछ बेहतर देना पड़ेगा। अभी उनके 5000 सीरीज चल रही है AMD वालों की और इनकी ट्वेल्थ जनरेशन है। तो इनकी ट्वेल्थ जनरेशन में ये लोग बारह सौ सीरीज चलाएंगे, जैसे बारह हज़ार चार सौ, बारह हज़ार छः सौ, बारह हज़ार सात सौ, बारह हज़ार नौ सौ, इस तरीके से इनके प्रोसेसर के मॉडल नंबर होते हैं। इसमें अलग अलग मॉडल आते हैं, जैसे बारह हज़ार सात सौ के, बारह हज़ार सात सौ एफ, बारह हज़ार सात सौ के के, बारह हज़ार सात सौ के यू, बारह हज़ार सात सौ के एफ, इस टाइप के अलग नाम के आगे जो है ना इनका के, डबल के, यू, एफ ये लगा रहता है। इससे आपको उनके परफॉर्मेंस की वैल्यू पता चलती है। हम अभी डिटेल में और वीडियो बनाएंगे जिससे आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी, क्या हो प्रोसेसर का जो मॉडल है उसमें क्या होगा क्या नहीं होगा। हम बात कर रहे हैं कि ये दुनिया कैसे बदलने वाला है इंटेल का ट्वेल्व जनरेशन वाला प्रोसेसर। इससे क्या है, अब तक आपने जो मदरबोर्ड यूज़ किए थे वो मदरबोर्ड इसमें काम नहीं करेगा, क्योंकि इसका जो सॉकेट है वो चेंज हो गया है। ये जो काम करेगा उसके लिए आपको एल जी ए सत्रह सौ सॉकेट होना चाहिए आपके मदरबोर्ड में, तभी इसको आप लगा सकते हैं। दूसरी इसमें क्या अंतर है, इंटेल का पहला प्रोसेसर होगा जो D D R five RAM को सपोर्ट करेगा। इससे पहले तक जो भी प्रोसेसर थे तो डी डी आर थ्री या डी डी आर फोर तक आते थे। अब ये पहला प्रोसेसर आएगा जो डी डी आर फाइव को भी सपोर्ट करेगा। अब तक जो स्पीड हम लोग यूज करते थे रैम की वो बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ यूज कर रहे थे, लेकिन इस प्रोसेसर के आने के बाद आप अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम को भी प्रयोग कर पाएंगे, जिससे आपके सिस्टम की क्षमता बहुत बढ़ जाएगी। जनरेशन इंटेल ने जनरेशन 11 में 1200 सॉकेट का यूज़ किया था और इस बार ये यूज़ कर रहा है 1700 सॉकेट का। तो इसका मतलब आपके पुराने मदरबोर्ड कोई काम नहीं करेंगे, आपको नए मदरबोर्ड को परचेज करना ही पड़ेगा। और यदि आपको सिस्टम में काफ़ी क्षमता चाहिए तो आपको डी डी आर फोर से डी डी आर फाइव रैम पे कन्वर्ट होना ही पड़ेगा। इसी प्रकार से आपके जो ग्राफिक्स कार्ड है उनको भी जो करंट में सबसे डी डी आर सिक्स चल रहा है उसको ये फुल्ली सपोर्ट करेगा ये प्रोसेसर। इसलिए आपको वो मदरबोर्ड भी लेना पड़ेगा जो डी डी आर सिक्स को, ग्राफिक्स कार्ड को और डी डी आर फाइव रैम को, और जिसके अंदर सॉकेट होना चाहिए सत्रह सौ एल जी ए का, तभी आप इस प्रोसेसर को यूज कर पाएंगे। यानी आपको अपना मदरबोर्ड भी चेंज करना पड़ेगा। जैसा कि उम्मीद लगाया जा रहा है, जो मदरबोर्ड की कंपनियां हैं जैसे आप गीगाबाइट है, आसूस है, एम एस आई है, ये सभी लोग अक्सर मदरबोर्ड की कंपनियां Z four ninety series, five ninety series लेकर के आते हैं। उम्मीद लगाई जा रही है कि अगली बार भी ये कंपनियां जेड सिक्स नाइन्टी सीरीज़ का मदरबोर्ड लेके आएंगी और उसमें भी कई कैटेगरी होती हैं, कौन-कौन यूज करना है ये तो आपके बजट पे और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेहतर रहेगा, आप चूज करेंगे।
तो इसमें और कौन-कौन सा प्रोसेसर आपको मिलने वाले हैं? I three मिलेगा, आई फाइव मिलेगा, आई सेवन मिलेगा, आई नाइन मिलेगा। इसमें आपको कई सारे वैरायटी भी मिलेंगी, जिसमें आप बारह हज़ार सात सौ के, हम आई सेवन का बता देते हैं, बारह हज़ार सात सौ के, और इस बारह हज़ार सात सौ के मतलब आई सेवन के साथ ही आपको इसमें भी कई सारे आपको वैरायटी मिलती हैं। मतलब बारह सौ सात सौ के मिलेगा, बारह हज़ार सात सौ के के मिलेगा, बारह हज़ार सात सौ के एफ मिलेगा, बारह हज़ार सात सौ यू मिल सकता है। ये बहुत सारे अलग-अलग टाइप के आपको प्रोसेसर मिलेंगे एक ही कैटेगरी, यानी ये इतनी कैटेगरी आपको I three में भी मिलेंगे, इतनी कैटेगरी आपको आई फाइव में मिलेंगे और इतनी कैटेगरी आपको आई नाइन में मिलेंगे। उसमें क्या होता है, कुछ में जो है ना कोर कम हो जाते हैं, कुछ में थ्रेड कम हो जाते हैं। तो इन सबको कम ज़्यादा करके ही प्रोसेसर्स की कीमत को थोड़ा कम बजट में ला करके लोगों को प्रोवाइड किया जाता है। तो ये इंटेल के नए जनरेशन, जो इंटेल के ट्वेल्थ जनरेशन के प्रोसेसर का नाम रखा गया है अल्डर लेक। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपको अगले वीडियो में। हाँ, एक बात और, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को देखिए, सीखिए और शेयर कीजिए, जिससे कि ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके जिन लोगों को इसकी ज़रूरत है। तो देखते रहिए, सीखते रहिए और एडिट करने में हमारा एक मंत्र है, काटो छाटो बांटो। मिलते हैं आपको नए वीडियो में। Thank you for watching. तब तक के लिए रामा की राम राम।